हाँ दोस्तों, चलिए हम एक और बार हम एक नए वीडियो, एक नए टॉपिक की तरफ चलते हैं। इस बार हम देखेंगे कि इंडिकेटर्स कितने टाइप के हैं, इंडिकेटर्स के प्रकार क्या हैं, उनके ब्रॉड कैटेगरीज क्या हैं। अ, मैंने जो देखा हुआ सबसे बड़ी गलती जो लोग करते हैं वो है कि एक ही टाइप की कैटेगरी, एक ही प्रकार के इंडिकेटर्स को वो चार अलग-अलग इंडिकेटर्स को इस्तेमाल करते हैं, जिसका कोई मतलब नहीं हुआ जहाँ तक मैं समझता हूँ। जैसे कि समझिए कि आपको अगर रेलवे स्टेशन जाना है और आप चौराहे पे किसी एक को पूछते हैं कि भाई रेलवे स्टेशन कैसे जाना है, और उन्होंने बताया कि आप आगे से जाके राइट लीजिए। आप उसी चौराहे पे वहीं पर और पांच लोग खड़े हैं, उनसे पूछ रहे हैं कि भाई रेलवे स्टेशन कैसे जाना है, और वो पांचों लोग अगर आपको बताते हैं अगर जाके राइट लेंगे तो आपको रेलवे स्टेशन मिलेगा। तो यहाँ पर आप मेहनत कर रहे हैं, यहाँ पर आप डायरेक्शन ले रहे हैं, यहाँ पर आप पूछ रहे हैं, आप समझने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आप क्या कर रहे हैं कि ये जो इनपुट आपको मिला कि किसी से आपने रास्ता पूछा, वो, वो, वो एक प्रकार का है, और आप उसी एक इंफॉर्मेशन के लिए आप चार अलग-अलग इंडिकेटर यूज कर रहे हैं, चार अलग-अलग सोर्स को यूज कर रहे हैं, जिसका कोई मतलब नहीं बनता। हम यूजुअली ऐसा नहीं करते हैं, हम एक आदमी से पूछते हैं और फिर सीधा आगे चलने देते हैं कम से कम अगले चौराहे तक। लेकिन इंडिकेटर्स के नाम पर, सिस्टम्स के नाम पर लोग सबसे बड़ी गलती यही करते हैं कि वो एक प्रकार की, वो भले Lagging Indicator हो, जैसे कि आपने पहले से Lagging Indicator को देखा, तो मैं समझता हूं कि आप पांच Lagging Indicator को डालोगे तो कंफ्यूजन पैदा होगा, उससे क्लैरिटी नहीं आएगा। अगर आपको Lagging Indicator डालना है तो मैं समझता हूं एक या दो Lagging Indicator से ज्यादा होना नहीं चाहिए। इनफैक्ट एक Lagging Indicator रहा तो भी आपको फायदा देगा, लेकिन अगर आप पांच इंडिकेटर डाल देंगे तो शायद आपको कोई कंफ्यूजन मिलेगा और एक बोलेगा बाई करो, दूसरा बोलेगा सेल करो, उसका कोई मतलब नहीं होता है। तो इसीलिए मैं आपको ये इस वीडियो में दिखाना चाहता हूं, उद्देश्य मेरा ये है कि आप समझें कि पहले तो किसी भी इंडिकेटर को देखने से आपके दिमाग में ये पहुंच जाना चाहिए कि ये Lagging Indicator है या ये कौन सा इंडिकेटर है। आज वो तीनों तीन प्रकार के हम देखेंगे और अगर इसको आप ध्यान से देखेंगे तो आज अभी आप जो भी सिस्टम फॉलो करते हैं उस पर भी आपको बहुत ज्यादा फायदा हो सकता है अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो। ठीक है, सावधानी से करना है, मार्केट मार्केट है। एनीवेज चलो देखते हैं। नंबर वन, इसको समझने के लिए हम एक काम करते हैं कि, अ, इसके पहले अपन शुरू करें, मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूं कि मैं बहुत स्ट्रांगली इस चीज़ को बिलीव करता हूं कि स्टॉक मार्केट ट्रेडिंग हो, वो कमोडिटी मार्केट की ट्रेडिंग हो या वो करेंसी मार्केट की ट्रेडिंग हो, किसी भी प्रकार की ट्रेडिंग क्यों ना हो, वो हमारे जो फिजिकल मार्केट है, जो हम दुकान में जाके लेते हैं, उससे कोई परे नहीं है। जो रूल्स यहाँ पर अप्लाई होते हैं, जो रूल्स सिद्धांत यहाँ पर सक्सेसफुल है, यहाँ पर जो आपको फ़ायदा करवा सकते हैं, वही सारे रूल्स आपको स्टॉक मार्केट में या कमोडिटी मार्केट में या करेंसी मार्केट में फ़ायदा करवा सकते हैं। इन दोनों में ज़्यादा फ़र्क नहीं है। वही प्रिंसिपल्स, वही सिद्धांत इनको भी गवर्न करते हैं, इनके लिए भी लागू पड़ते हैं जो फिजिकल मार्केट के लिए है। तो मैं चाहूँगा कि आपको इस वीडियो में समझाऊं एक फिजिकल मार्केट का एग्जाम्पल देकर, जो दिन प्रतिदिन हम अपने आजू बाजू में देखते हैं, हमारे करियाना वाले, किराने वाले को हम देखते हैं, वैसे लोगों को देखकर हम समझने की कोशिश करेंगे कि भाई अगर हमें भी करेंसी ट्रेडिंग करना है या Commodity trading करना है तो क्या ये सिद्धांत हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, हम एक एग्जाम्पल लेंगे। यहाँ पर हम एक राइस मार्केट का एग्जाम्पल ले लेते हैं, राइस मर्चेंट का एग्जाम्पल लेते हैं। एक ऐसा बंदा जो चीनी खरीदने गया है, समझो आपके किराना वाला हो सकता है या समझो कि कोई स्पेशल चीनी का मर्चेंट हो जो सिर्फ चीनी में डील करता है, जो भी है आप ले लीजिए। हम एक चीनी वाले को अभी चीनी के बारे में बात करेंगे। एक चीनी वाला आदमी है, अभी भूल जाइए थोड़े मिनट के लिए कि आप कमोडिटी मार्केट की बात कर रहे हैं या करेंसी मार्केट की बात कर रहे हैं, उन सभी को भूल जाइए। बस इतना याद रखिए कि अभी हम इस चीनी मार्केट, चीनी व्यापारी या चीनी के जो मर्चेंट है वो क्या करते हैं, हम उसके बारे में ध्यान देंगे, उसके सिवा और कुछ नहीं देंगे। ठीक है, वो किस प्रकार के इंडिकेटर्स यूज करते हैं। आप कहेंगे कि यार मेरा किराने वाला तो कोई इंडिकेटर नहीं यूज करता, लेकिन वो गलत बात है। हम सब कहीं ना कहीं इंडिकेटर्स यूज करते हैं, लेकिन हमें पता नहीं रहता कि वो इंडिकेटर्स हैं। किराने वाला चार्ट नहीं लगाता, अगर वो चार्ट लगाएगा तो उसको समझ में आ जाएगा कि वो भी Technical Analysis. पहली बात तो हमारे चीनी वाले भाई, ये जो चीनी के व्यापारी हैं, वो ये समझने की कोशिश करेंगे कि मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है या मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है, मार्केट ट्रेंडिंग में है या मार्केट नीचे मंदी में है, तेजी में है या मंदी में है, वो तो जानने की कोशिश करेगा ही करेगा। उसके अनुमान के बिना क्या आप समझते हैं कि कोई मार्केट अपना किराने वाला भी जाकर खरीदेगा? नहीं, उसको जब जाता है तो उसको ख्याल रहता है कि अभी मार्केट तेजी में है या मार्केट मंदी में है। अच्छा, तो वो क्या करेगा इसको समझने के लिए, वो सिंपली एक ही चीज देखेगा कि पिछले 15 से 30 दिन के बीच में मार्केट का रुझान क्या रहा, उसका रुख किस प्रकार का रहा। अगर उसको देखता है कि यार पैंतीस रुपए का जो चीनी था अभी चालीस रुपया हो गया है पिछले पंद्रह दिनों में, तो उसको समझ में आ जाएगा कि मार्केट अभी तेजी में है, मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है। अगर वही चीज उसने अगर पैंतीस का पच्चीस दिखा होता या तीस देखा होता तो वो समझ जाएगा कि मार्केट अभी मंदी में है, मार्केट में स्लो डाउन है। ठीक है, तो वो पिछले दस दिन का इतिहास देखकर तो वो समझने की कोशिश करेगा ही करेगा। इनफैक्ट वो समझ जाएगा, वो जब जाएगा तो उसको ख्याल रहेगा खरीदने से पहले कि अभी मार्केट मंदी में है या तेजी में है। और हम जानते हैं कि ये इसने जजमेंट कहाँ से लिया, ये जजमेंट उसने हिस्टोरिकल डेटा पे लिया। हिस्टोरिकल डेटा मतलब बीते हुए दिनों के डेटा पर, जो गुजर चुका है वो डेटा जो हमारे सामने पड़ा हुआ है, जिसको हम जानते हैं, जो इतिहास है, उस डेटा को लेकर वो एक अनुमान लगाता है कि आने वाले दिन ये अभी अभी फिलहाल का जो सीजन है, ये अभी या फिलहाल जो है मार्केट मेरा चीनी का तेजी में है या मंदी में है, ठीक है। और हम आप जानते हैं कि इस चीज को हम क्या बोलते हैं, इसको हम Lagging Indicators बोलते हैं। आपने पहले देखा हुआ है वीडियो Lagging Indicator का, तो इसको हम Lagging Indicators बोलते हैं। और Lagging Indicators क्या करता है, हम उसके डिटेल्स में नहीं जाएंगे, लेकिन आप जानते हैं उसको भली बात ही कि Lagging Indicators पिछले बीते हुए इतिहास को लेता है, उस डेटा को लेता है और एक अनुमान लगाकर हमें बताने की कोशिश करता है कि भाई ये जो मार्केट है या तो तेजी में है या मंदी में है, फिलहाल जो मार्केट चल रहा है वो तेजी में है या मंदी में है, ठीक है। तो हमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज एक ही चीज याद रखना चाहिए कि ट्रेंड को समझने के लिए, अभी हम जहां पर खड़े हैं उस चीज को समझने के लिए एक Lagging Indicator का होना बहुत बहुत जरूरी है। अगर हमारे पास Lagging Indicator नहीं रहेगा तो हम समझ ही नहीं पाएंगे कि मार्केट तेजी में है या मंदी में है। तो Lagging Indicator आपको इसमें बहुत मदद करता है कि पिछले ऐतिहासिक डेटा को लेकर वो अभी अनुमान लगाता है और कहता है कि शायद अभी मार्केट मंदी में है या मार्केट तेजी में है, ठीक है। तो हमें बस एक Lagging Indicator से हमारा दिमाग में बैठ जाएगा कि अभी मार्केट तेजी में है या मंदी में है। तो जो पहला इंडिकेटर हम यूज करेंगे वो हमेशा एक Lagging Indicator यूज करेंगे जो ऐतिहासिक डेटा को लेकर हमें बताने की कोशिश करेगा कि मार्केट तेजी में है या मंदी में है।